तो जी हाँ स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं CA Exam Form January 2025 के बारे में। क्या एग्जाम विंडो को ओपन किया गया है? जिसका जवाब है जी नहीं बच्चों। एसएसपी पोर्टल पे लॉगिन करके आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल करोगे। कब से एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो रहा है? तो 10 नवंबर 2024 सुबह के 10 बजे से CA intermediate and CA foundation January 2025 का एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगा। आखिरी date without late fine twenty third November होगा, विथ लेट फाइन 26 नवंबर होगा। यहाँ तक कोई डाउट आना नहीं चाहिए। बहुत सारे बच्चे को ये डाउट आता है करेक्शन विंडो कहते किसको है। अगर आप लोग सीए फाउंडेशन और CA intermediate का एग्जाम फॉर्म फिल करते समय सही से फिल करोगे, सही डिसीजन ले पाओगे, आपातकालीन स्थिति ना आए तो आपको करेक्शन विंडो का जरूरत ही ना पड़े। आपातकालीन स्थिति का मतलब ये हुआ कि आपने एग्जाम फॉर्म फिल करते समय जो सेंटर सेलेक्ट किया बाद में आपको चेंज करना है, वैसा कोई ज़्यादा समय मिलता नहीं है। 27 नवंबर से लेकर के 29 नवंबर, यानी कि ये तीन दिन करेक्शन विंडो ओपन होगा, जिसमें फाउंडेशन और इंटरमीडिएट के बच्चे एग्जाम फॉर्म फिल कर चुके होंगे तो वो सेंटर चेंज कर सकते। सेंटर का मतलब कहीं भी सेंटर चेंज कर सकते बिल्कुल फ्री में। मीडियम चेंज कर सकते बिल्कुल फ्री में, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। मीडियम का मतलब इंग्लिश में एग्जाम देना हिंदी हो गया, हिंदी में एग्जाम देना इंग्लिश हो गया, या इसके अलावा ग्रुप चेंज कर सकते हैं। ग्रुप में बहुत सारे बच्चे को कंफ्यूजन होता है करेक्शन विंडो में। आप सिंगल ग्रुप से बोथ ग्रुप जा सकते एडजस्टेड अमाउंट पे करके, यानी कि आप सिंगल से बोथ जा सकते, बोथ से सिंगल नहीं जा सकते, मतलब नहीं जा सकते। ग्रुप वन से ग्रुप टू शिफ्ट कर सकते, ग्रुप टू से ग्रुप वन शिफ्ट कर सकते। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया। अभी एग्जाम विंडो को ओपन नहीं किया गया, 10 नवंबर को ओपन किया जाएगा सुबह के 10 बजे, और उसी समय वीडियो देखने को मिल जाएगा फाउंडेशन और इंटरमीडिएट कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना। वीडियो देख के ही एग्जाम फॉर्म फिल कीजिएगा। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कीजिए प्लीज बच्चों, सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, जिससे सीए रिलेटेड एक भी अपडेट और न्यूज़ मिस ना हो पाए। अगर आपका डाउट क्लियर हो गया तो कमेंट बॉक्स में thank you लिखिएगा। कोई भी एडिशनल डाउट है, यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो।